नमस्ते बच्चों, साई राम। लास्ट क्लास हमने ऊ की मात्रा का बुक एक्सरसाइज डिस्कस किया था तो आज हम क्लास वर्क लिखेंगे। आप अपना क्लास वर्क और पेंसिल लेकर बैठिए। ठीक है, हम क्लास वर्क लिखेंगे। क्लास वर्क लिखने से पहले हम थोड़ा देख लेते हैं कि ऊ की मात्रा में हमने क्या क्या पढ़ा था। तो पहला वाला ये क्या है? कछुआ। नेक्स्ट पुल। और ये क्या है? चूहिया। और उसके बाद गुड़िया। ये चार शब्दों को हमने पढ़ा था। उसके बाद ये भी हमने पढ़ा था, गुड़िया नाच उठी। मधु की बड़ी बहन सुमन आई, वो एक दुकान पर गई, गुड़िया लाई। मधु बहुत खुश हुई, वो गुलाबी कुर्ता, जामुनी चुनरी और सलवार भी लाई। तो मधु की बड़ी बहन सुमन आई, वो एक दुकान पर गई, गुड़िया लाई। मधु बहुत खुश हुई, वो गुलाबी कुर्ता, जामुनी चुनरी और सलवार भी लाई। तभी मधु की बुआ आ गई। कौन आ गई? मधु की बुआ आ गई। वो सुनहरा मुकुट लाई। तो मधु की बुआ क्या लाई? सुनहरा मुकुट लाई। गुलाबी कुर्ता, जामुनी चुनरी और सलवार पहनकर गुड़िया नाच उठी। गुलाबी कुर्ता, जामुनी चुनरी और सलवार पहनकर गुड़िया नाच उठी। वाह, कितनी बढ़िया मधु की गुड़िया। तो कितनी बढ़िया है मधु की गुड़िया।
तो बताइए और एक शब्द में उत्तर दीजिए। मधु की बड़ी बहन कौन थी? इसका उत्तर क्या है? सुमन। मधु की बड़ी बहन सुमन थी, ठीक है। ख, मुकुट कैसा था? सुनहरा। मुकुट सुनहरा था। ग, सुमन क्या लाई? गुड़िया। सुमन गुड़िया लाई। चित्रों के नाम पूरे कीजिए, तो ये भी हमने किया था। पहला वाला क्या है? कुली, ठीक है, पहला वाला है कुली। और ये क्या है? मुरली। तो र मिसिंग है तो वो हम लिखेंगे मुरली। नेक्स्ट पुल, ये है पुल, ठीक है। और ये है कुटिया, क उ की मात्रा, ठीक है, तो हो गया कुटिया। कुली, मुरली, पुल, कुटिया। चित्र के सही नाम पर टिक लगाइए। तो पहला चित्र ये क्या है? ये कछुआ है, तो बटुआ, कछुआ, चूहिया, कछुआ, ठीक है, यहाँ पर टिक लगाएंगे। नेक्स्ट सुराही, पुल, पुजारी, ये है सुराही, ओके। नेक्स्ट ये क्या है? गुलाब, मुरली, मुकुट, गुलाब, तो ये है गुलाब। लास्ट बुढ़िया, चूहिया, गुड़िया, तो ये चूहिया है, हम चूहिया पर टिक लगाएंगे, ओके। तो बच्चों अभी हम classwork लिखेंगे। आप अपना classwork, अ, classwork में ऊ की मात्रा लिखिए, हेडिंग ऊ की मात्रा, ठीक है, ये है हेडिंग। और ये है हमारा लेसन 5, करेक्ट, ओके। तो आप लिखिए ऊ की मात्रा लेसन 5, ऊ की मात्रा लेसन 5, ठीक है।
रोमन नंबर वन, और रोमन नंबर वन में आप लिखिए शब्दार्थ। हम शब्दों के अर्थ लिखेंगे, ठीक है। रोमन नंबर वन और हेडिंग क्या है? शब्दार्थ। रोमन नंबर वन शब्दार्थ। ओके, पहला वाला आप लिखिए वन, कछुआ। कछुआ क्या है? टॉर्टॉइस। तो मीनिंग भी आप लिखिए, कछुआ टॉर्टॉइस, कछुआ टॉर्टॉइस। हो गया बच्चों। ओके, नेक्स्ट पुल। पुल का मतलब क्या है? ब्रिज, ठीक है, पुल ब्रिज। स्पेलिंग करेक्ट करके लिखिएगा, B R I D G E, okay, bridge. Tortoise, T O R T O I S E. Third one चूहिया। थर्ड वन चूहिया। Mouse, M O U S E, mouse, M O U S E, mouse. Fourth one गुड़िया, डॉल। ग उ की मात्रा, ड ई की मात्रा, य आ की मात्रा, गुड़िया, doll, D O L L, doll, ठीक है। तो लिख लिया बच्चों। पहला वाला कछुआ, क छ उ की मात्रा, आ, कछुआ, टॉर्टॉइस। सेकंड वन पुल, प उ की मात्रा, ल, पुल, ब्रिज। थर्ड वन चूहिया, च उ की मात्रा, ह ई की मात्रा, य आ की मात्रा, चूहिया, माउस। फोर्थ वन गुड़िया, ग उ की मात्रा, ड ई की मात्रा, य आ की मात्रा, गुड़िया, डॉल, ठीक है।
तो बच्चों, हमने फ़र्स्ट रोमन लिख लिया, अभी सेकंड रोमन बताइए और एक शब्द में उत्तर लिखिए। ठीक है, बताइए और एक शब्द में उत्तर लिखिए। पहले आप हेडिंग लिख लीजिए, बताइए और एक शब्द में उत्तर लिखिए। मधु की बड़ी बहन कौन थी? क। मधु की बड़ी बहन कौन थी? तो मधु की बड़ी बहन कौन थी? सुमन। ठीक है, उत्तर लिखिए, राइट आंसर सुमन। मधु की बड़ी बहन कौन थी? सुमन। नेक्स्ट ख। मुकुट कैसा था? तो मुकुट कैसा था? सुनहरा। आंसर लिखिए, सुनहरा। मुकुट कैसा था? मुकुट कैसा था? सुनहरा। मुकुट कैसा था? सुनहरा। नेक्स्ट ग। सुमन क्या लाई? सुमन क्या लाई? सुमन क्या लाई? गुड़िया लाई। तो आंसर लिखिए, गुड़िया। सुमन क्या लाई? गुड़िया।
सुमन क्या लाई? गुड़िया। ठीक है, सुमन क्या लाई? गुड़िया। ग उ की मात्रा, ड ई की मात्रा, य आ की मात्रा, गुड़िया। ठीक है, सुनहरा। स उ की मात्रा, न ह र आ की मात्रा, सुनहरा। और सुमन स उ की मात्रा, म न, सुमन। ठीक है, तो ये हमारा क्लास वर्क खत्म हो गया। तो फर्स्ट रोमन शब्दार्थ और सेकंड रोमन बताइए और एक शब्द में उत्तर लिखिए। ठीक है, हो गया बच्चों। तो हमने ये भी पढ़ा था बुलबुल। तब और एक बार मेरे साथ बोलिए। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती गीत सुनाती। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती गीत सुनाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती। बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। ठीक है, तो और एक बार मेरे साथ बोलिए। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती गीत सुनाती। सुबह सुबह एक बुलबुल आती, गुनगुनाती गीत सुनाती। मधुर मधुर वो गीत सुनाती, गाकर सबका दिल बहलाती। बुलबुल मीठा गाना गाओ, मुनमुन चुनमुन तुम भी आओ। कितनी मीठी उसकी धुन, मुनमुन चुनमुन आकर सुन। तो बच्चों, हमने दिनों के नाम भी पढ़ा था, क्या आपको याद है?
ये आपका ओरल एक्टिविटी के लिए। आप फिर से और एक बार बोलिए। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। ठीक है? तो आप क्लास वर्क ठीक से लिखिए बच्चों, और हमने जो भी पढ़ाया थोड़ा पढ़कर प्रैक्टिस कीजिए ऊ की मात्रा वाले शब्द और जो कविता है वो थोड़ा गाकर प्रैक्टिस कीजिए। तो धन्यवाद बच्चों।